देखो, आज हम इस टॉपिक के ऊपर बेस्ट दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल है, ठीक है? तो आप लोग कॉन्सेप्ट पे फोकस करना और पेपर पेन लेके बैठ जाओ, नोट करते जाना, ठीक है? तो हम लोग एक काम करते हैं, क्वेश्चन को शुरू करने से पहले थोड़ा सा बेसिक आइडिया को समझ लेते हैं, ठीक है? यहाँ पे ये कॉइल है, है ना? तो इस कॉइल से एक लाइन खींचा, दिस इज कॉल्ड एक्सिस, और एक्सिस पे हमने एक पॉइंट लिया और इस पॉइंट का नाम क्या होंगे, एक्सियल पॉइंट, ठीक है? इस एक्सियल पॉइंट पे कितना Magnetic field होंगे उसको निकालने के लिए जो फॉर्मूला है that is given by this formula, ठीक है? यहाँ पे आप देख पा रहे हो mu naught N I A square, N मतलब नंबर ऑफ टर्न्स, तो इसमें कितना टर्न्स है यहाँ पे अभी आप देख पा रहे हो एक ही टर्न है, है ना? तो फिर आई मतलब कितना करंट फ्लो हो रहा है इस कॉइल में, यानी इस वायर में कितना करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है? फिर यहाँ पे है ए स्क्वायर, ए मतलब क्या है, रेडियस ऑफ दिस कॉइल, ये सर्कुलर कॉइल है, इस तरह की सर्कुलर कॉइल है, ठीक है? फिर यहाँ पे आर मतलब क्या, ये जो पॉइंट है सेंटर से कितनी दूरी पे है, आर डिस्टेंस दूरी पे है, ठीक है? सेम यहाँ पे ए है, फाइन। तो इस फॉर्मूला की मदद से हम लोग इस जगह पे कितना Magnetic field होंगे उसको भी निकल सकते हैं। और एक चीज, ये जो फॉर्मूला है इसको मैंने एकदम सिस्टमेटिकली बेसिक से समझा, डिराइवेशन क्या है ना, तो आप लोग देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगे, ठीक है? या तो प्लेलिस्ट में चेक कर लेना, वहाँ पे मैंने चैप्टर वाइज सीरियली सब कुछ दे के रखा, ठीक है? और एक इंपॉर्टेंट काम क्या किया कि वहाँ पे हर एक टॉपिक को समझाने के बाद हम लोगों ने क्या किया, क्वेश्चन सॉल्व किया, ठीक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, jee neet level की क्वेश्चन भी सॉल्व किया वहाँ पे, ठीक है? तो इस पॉइंट पे जो Magnetic field होंगे उसको निकलने के लिए यह है फॉर्मूला, है ना? तो अभी देखो इस पॉइंट पे कितना Magnetic field होंगे उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक सिंपल सा ट्रिक, ये जो आर है आर को जीरो कर दो, ठीक है? जब आर को जीरो करोगे तो ये पॉइंट यहां से यहां तक आ जाएंगे, तो आर को जीरो करना यानी Magnetic field यहाँ पे फाइंड करना। तो उस केस में जो Magnetic field फॉर्मूला है, है ना, यहाँ पे आर की वैल्यू जीरो कर दो, तो आपको क्या मिलेंगे, mu naught N I A square. फिर नीचे क्या आएंगे, टू आर को जीरो किया, अभी देखो ये जो टू है इससे कैंसिल आउट होंगे तो it will become A cube, ठीक है? तो इसको आप ए क्यूब लिख सकते हो, फाइन। खुद एक बार करके देखो, ये जो ए स्क्वायर है इससे कैंसिल आउट होंगे तो बेसिकली आपको क्या मिलेंगे, यहाँ पे नीचे एक ए मिल जाएंगे, ठीक है? तो ये है सेंटर पे इस जगह पे Magnetic field की फॉर्मूला, ठीक है? तो आज की जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन में आपको क्या पूछा, पॉज करके आप लोग खुद सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है? तो पहला क्वेश्चन में आपको पूछा कि एक कॉइल है, है ना, एक सर्कुलर कॉइल है, उस कॉइल में करंट फ्लो हो रहा है, किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है? और कॉइल को किस तरह से प्लेस किया, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे। यहाँ पे देख पा रहे हो आप, ये है एक्स एक्सिस और ऊपर वाई, फिर यहाँ पे ये जेड, तीनों एक दूसरे से क्या है, 90 डिग्री बना रहे हैं, ठीक है? तो यहाँ पे ये जो प्लेन है ये है हॉरिजॉन्टल प्लेन, मतलब इस तरह से है कुछ, ठीक है? अगर वर्टिकल होंगे तो ऐसे खड़ा होंगे, है ना? यहाँ पे ये क्या है, वर्टिकल प्लेन है। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन पे इस कॉइल को रखने दिया और इस कॉइल में कौन सी डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है? इस डायरेक्शन में, यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस तरह से करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। और अगर वर्टिकल होता तो ये होता, तो आप फील ले सकते हो यहाँ से, है ना। तो ये डायग्राम अभी इस केस के लिए नहीं चाहिए, तो हमें चाहिए ये वाला डायग्राम, ठीक है। और इस कॉइल में कितना करंट फ्लो हो रहा है? ट्वाइस ए, यानी टू एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है। और इस कॉइल की जो रेडियस है दैट इज एट सेंटीमीटर। तो हम लोग एक काम करते हैं, इसको मीटर में लिख लेते हैं, ठीक है। तो एट इंटू सेंटीमीटर मतलब ten to the power minus two metre, ठीक है। और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितना है? टेन, यानी आप बोल सकते हो इस तरह से दस टर्न्स होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक ही टर्न है, समझ पा रहे हो, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको आप लोग नोट करके रखो, मैं इसको मीटर देता हूँ, है ना। एक सिंपल सा डायग्राम बनाते हैं, ओके। फील तो ले लिया ना आप, किस तरह से वर्टिकल हॉरिजॉन्टल प्लेन ड्रॉ किए जाते हैं, ठीक है। अभी देखो इस सिनेरियो में ये जो कॉइल है, ये कॉइल कुछ इस तरह से है, ठीक है। ये सर्कुलर कॉइल है, है ना। तो इस कॉइल के टर्न्स कितना है? टेन टर्न्स, और इसकी रेडियस कितना है? यहाँ से यहाँ तक जो रेडियस है दिस इज इतना मीटर, ठीक है। अभी देखो इस डायरेक्शन में जो करंट फ्लो हो रहा है, करंट की डायरेक्शन ये है, और यहाँ पे आपको Magnetic field चाहिए, यानी सेंटर पे, ठीक है। उसके लिए आप फॉर्मूला यूज करोगे ये वाला, ठीक है। तो आप यहाँ पे फॉर्मूला यूज करो, बी इज इक्वल टू कितना मिलेंगे? म्यू नॉट एन आई, फिर यहाँ पे ट्वाइस ए लिखो। देखो ये फॉर्मूला पे वैल्यूज डायरेक्टली पुट कर दो, आराम से आपको मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पे कॉन्सेप्ट की बात आएंगे जब आप डायरेक्शन को देखोगे, ठीक है, वहाँ पे मैं अच्छे से समझाऊंगा, है ना। तो यहाँ पे इसको आप एक टेक्निक लगा सकते हो, ये जो म्यू नॉट है इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, mu naught by four pi is equal to एक वैल्यू था ना ten to the power minus seven, ठीक है। तो यानी आप यहाँ से mu naught is equal to क्या लिख सकते हो, four pi into ten to the power minus seven, clear है। तो यहाँ पे ये जो म्यू नॉट है इसकी वैल्यू आप रिप्लेस करोगे four pi into ten to the power minus seven, ठीक है। एन मतलब जो नंबर ऑफ टर्न्स है दैट इज टेन, फिर यहाँ पे इंटू आई मतलब कितना करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, दैट इज टू एम्पियर है, इजी है। यहाँ पे टू इंटू जो रेडियस दे के रखा इतना सा आप लिख दो, eight into ten to the power minus two, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर सकते हो, फोर इस टू से इसको कैंसिल आउट करो, है ना, फिर आपको क्या मिलेंगे यहाँ पे फोर पाई, फिर यहाँ पे टेन से इसको करो, it will become ten to the power minus six, फिर ये ऊपर जाएंगे ना तो आपको मिलेंगे ten to the power plus two, ठीक है, नीचे एट है तो अब इसको करो आपको मिलेंगे टू, फिर यहाँ पे pi into ten to the power minus four divide by two, ठीक है। तो इसका कुछ आंसर आएंगे, पाई का वैल्यू आप लिख लेना three point one four divide by two कर दो, आपको कुछ आंसर मिल, ये इजी है, कर सकते हो आप, है कि नहीं, ठीक है। मैं ही कर देता हूँ, थ्री वन टू वन जो टू, फिर यहाँ पे इलेवन ना आपको मिलेंगे टू फाइव जो टेन, फिर यहाँ पे फोर्टीन टू सेवन जो इतना सा ten to the power minus four, और बी यानी Magnetic field के असाइन थे टेस्ला। क्लियर है, इजी है, है ना। तो अभी देखो यहाँ पे ये जो Magnetic field की वैल्यू मिला इतना सा कहाँ पे मिला, सेंटर पे, इस पॉइंट पे Magnetic field मिला। क्यों मिला? क्योंकि यहाँ पे करंट फ्लो हो रहा है। तो हमें पता है according to Oersted experiment current जब भी वायर में फ्लो होंगे उस वायर के अराउंड हमें Magnetic field मिलेंगे और यहाँ पे हमें Magnetic field इतना सा मिला। Now the important question is, इस Magnetic field की डायरेक्शन कौन सी होंगे? ओके, मैं हिंट दे देता हूँ, ऊपर की तरफ होंगे या नीचे की तरफ होंगे, ठीक है। तो Magnetic field की डायरेक्शन निकालना ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और कॉन्सेप्चुअल भी है, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से देखो, मैं समझा देता हूँ, इसको नोट करके रखो, ठीक है। तो Magnetic field निकालने के लिए हमें एक छोटा सा कॉन्सेप्ट को जानना है, इसको ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो करंट की जो डायरेक्शन है, this one is the direction of current. तो यहाँ पे ये जो सेंटर है इस पॉइंट पे हमें Magnetic field मिला है ना। अभी देखो कॉन्सेप्ट ये है कि सपोज इस तरह से मैंने एक डायग्राम बनाया, ये देखे हो शायद आप, है ना। तो जब भी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होंगे तो वो नॉर्थ पोल होंगे, ठीक है। और जब भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होंगे तो उस केस में ये होंगे साउथ पोल। इस तरह से आप सिंपली ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, यानी ऊपर से आप देखोगे तो आपको क्या नजर आएँगे कि ये क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है करंट, ठीक है। इस तरह से क्लॉकवाइज करंट फ्लो हो रहा है। तो क्लॉकवाइज होंगे तो ऊपर की तरफ क्या होंगे, ऊपर की साइड में क्लॉकवाइज है ना, तो यहाँ पे साउथ होंगे ऊपर की साइड में, ठीक है, यानी साउथ पोल होंगे। ऐसे समझो ये एक बार मैग्नेट है, ठीक है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। तो यही ऊपर की साइड में ये क्या होंगे, साउथ पोल होंगे, और नीचे की साइड में क्या होंगे, नॉर्थ पोल होंगे, ठीक है, समझ पा रहे हो। तो ये जो कॉइल है, ऐसे समझो ये कॉइल है, कॉइल के ऊपर के हिस्से में ऊपर की तरफ क्या होंगे, साउथ पोल, ठीक है, क्योंकि इस तरह से क्लॉकवाइज करंट फ्लो हो रहा है और क्लॉकवाइज होने से जो साइड होंगे उसको हम बोलेंगे साउथ पोल, और नीचे की तरफ यहाँ पे नॉर्थ पोल होंगे। इजी है, यस। तो अभी ध्यान से देखना एक कॉन्सेप्ट, नॉर्थ से साउथ की तरफ ऑलवेज Magnetic field इस तरह से फ्लो होंगे, है ना। नॉर्थ से निकलेंगे और साउथ पे एंटर करेंगे Magnetic field, ये आपको मालूम है, ठीक है, इजी है। तो magnetic fields forms a closed loop, okay. तो ऐसे निकल रहे, निकल के साउथ से नॉर्थ की तरफ आएँगे, ठीक है, देख पा रहे हो, ऐसे एक राउंड घूमेंगे तो फिर यहाँ पे साउथ से नॉर्थ की तरफ आ रहे, ये क्या है, Magnetic field है, ठीक है। तो Magnetic field नॉर्थ से निकलेंगे लेकिन अंदर साउथ से नॉर्थ की तरफ आएँगे, क्लियर है, यस। तो अभी देखो ये जो साइड है ऊपर की साइड ये साउथ है और नीचे की साइड नॉर्थ। तो अब ऐसे समझो नॉर्थ से नॉर्थ से साउथ की तरफ इस तरह से Magnetic field निकल रहे हैं, ठीक है, नॉर्थ से निकला, साउथ पे एंटर हुआ, तो ये नॉर्थ है, नीचे की साइड है ना, तो नॉर्थ से साउथ पे Magnetic field लाइंस एंटर किया। क्लियर है? तो ये जो साउथ पे एंटर हुआ, ये Magnetic field ऐसे आया सीधा, तो यहाँ पे भी ये Magnetic field यहाँ से ऐसे सीधा आएँगे, ठीक है, तो Magnetic field सीधा आया। तो आपको पूछा सेंटर पे यहाँ पे जो Magnetic field की डायरेक्शन होंगे वो कौन सी होंगे, ऊपर से नीचे की तरफ, यानी टॉप टू बॉटम की तरफ, ठीक है। This is the direction of magnetic field at this point. Clear है कि नहीं? देखो, यस, इजी है। तो बहुत लोग क्या करते हैं, नीचे से ऊपर की तरफ लिख देंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे नीचे नॉर्थ है, ऊपर साउथ है। लेकिन ट्रिक आया समझ में, यहाँ पे भी जो अंदर इनसाइड द मैग्नेट, यहाँ पे क्या हो रहा है, साउथ टू नॉर्थ आ रहा है Magnetic field के डायरेक्शन, ठीक है, यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट, इजी है। ओके, तो एक काम करो, इसको जल्दी से नोट करके रखो, तो हम लोग अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है और थोड़ा सा खतरनाक भी, ठीक है, लेकिन मैं आपको एकदम इजी वे में समझा दूंगा, ठीक है। क्या पूछा आपको क्वेश्चन में, in the Bohr model of hydrogen atom an electron revolves around the nucleus in a circular orbit of radius 5.11 into ten to the minus eleven meter at a frequency of 6.8 into ten to the power 15 hertz. What is the magnetic field set up at the center of the orbit? ठीक है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, तो आप लोग खुद एक बार कोशिश करो पॉज करके, ठीक है। देखो ध्यान से, यहाँ पे यह एक न्यूक्लियस है, हाइड्रोजन एटम की न्यूक्लियस, ठीक है। हाइड्रोजन एटम में कितना इलेक्ट्रॉन होंगे, एक ही इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन इस तरह से रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। तो जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन रोटेट करेंगे तो उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में हमें क्या मिलेंगे, करंट मिलेंगे, ठीक है। तो श्योर सी बात, यहाँ पे करंट मिलेंगे हमें, ठीक है। अगर करंट है यहाँ पे तो उस केस में सेंटर पे यानी इस जगह पे हमें क्या मिलेंगे, Magnetic field मिलेंगे, ठीक है। उस Magnetic field को निकालने के लिए जो फॉर्मूला है, दिस इज द फॉर्मूला। तो यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला को लिख लेते हैं। तो B is equal to mu naught, N की जगह पे वन लिखोगे, क्यों? क्योंकि इसमें एक ही कॉइल है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारा कॉइल नहीं है, एन की वैल्यू वन होंगे, N is the number of coil, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे आपको क्या देकर रखा है, इस कॉइल की जो रेडियस है, मतलब ये जो ऑर्बिट है, इस ऑर्बिट की जो रेडियस है वो कितना, इतना सा, फिर फ्रीक्वेंसी इतना, लेकिन हमें क्या चाहिए, करंट। रेडियस ए हमारे पास है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ए क्या है, ए इज द रेडियस, यहाँ पे भी हमने A is the radius consider किया, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए, आई की वैल्यू। तो आई की वैल्यू फाइंड करना इंटरेस्टिंग है, देखो थोड़ा सा। एक्चुअल में आइडिया ये है कि जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी को हम लोग, उससे पहले आप टाइम पीरियड को समझ लो, बहुत कि इसमें डाउट होते हैं ना। टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड का मीनिंग क्या है, टाइम पीरियड का मीनिंग है कि एक राउंड घूमने में कितना टाइम चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को एक राउंड घूमने के लिए जो टाइम चाहिए that is called time period, ठीक है। तो आप लोग नोट करना कि time required for one revolution, ठीक है।
तो टाइम पीरियड को हम लोग सिंबॉलिकली लिखते हैं कैपिटल टी, ठीक है। तो एक रिवोल्यूशन में टाइम कितना चाहिए, कैपिटल टी, इस, ऐसे हमने सिंबल यूज किया, ठीक है। तो फिर फ्रीक्वेंसी क्या है? तो फ्रीक्वेंसी का मीनिंग है, फ्रीक्वेंसी का सिंबल एफ भी लिखते हैं और कोई कोई लोग न्यू लिखते हैं, ठीक है। इसको हम लोग एन यू न्यू पढ़ते हैं, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी इसको हम लोग लिख सकते हैं कि एक सेकेंड में कितना रिवोल्यूशन हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे समझते हैं कि ये जो टाइम पीरियड टी है, टी टाइम में कितना रिवोल्यूशन हो रहा है, वन रिवोल्यूशन, ठीक है। एकदम सिंपल करके दिखाऊंगा मैं यहाँ पे, देखो टी टाइम में कितना रिवोल्यूशन, वन रिवोल्यूशन। तो फिर वन सेकेंड में कितना रिवोल्यूशन होंगे बोलो, तो आप लिखोगे वन बाई टी रिवोल्यूशन, ठीक है, यूनिटरी मेथड है ना। तो वन सेकेंड में जितना रिवोल्यूशन होंगे उसे हम क्या कहेंगे, फ्रीक्वेंसी। तो इसका मतलब इसको हम क्या कह सकते हैं, फ्रीक्वेंसी कह सकते हैं, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी एफ का मीनिंग आप क्या लिख सकते हो, F is equal to one by T, simple है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो फ्रीक्वेंसी है एफ, इसको आप लोग क्या लिख सकते हो, वन बाई टी, यानी वन बाई टी की जगह पे आप एफ लिख सकते हो और इसका वैल्यू कितना देके रखा, six point eight into ten to the power fifteen hertz, ठीक है। तो ये जो हर्ट्ज है इसको आप लोग सेकेंड इनवर्स भी लिख सकते हो, ठीक है। हर्ट्ज मतलब सेकेंड इनवर्स, क्लियर है। अभी देखो इसको आप नोट करके रखो, यहाँ पे देख पा रहे हो ये जो करंट है, करंट को आप कैसे निकालोगे, करंट इज नथिंग बट कितना चार्ज फ्लो हो रहा है और कितना टाइम में, ठीक है। तो एक राउंड घुमा इलेक्ट्रॉन है ना, तो टाइम को हम लोग कैपिटल टी लिखेंगे। एक राउंड घूमने में जो टाइम है उसको कैपिटल टी कहते हैं, टाइम पीरियड। तो कौन घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन की चार्ज कितना होंगे, इलेक्ट्रॉन की चार्ज लिखेंगे यहाँ पे, है ना। इलेक्ट्रॉन की चार्ज कितना है, 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb divided by ये जो टाइम है वन बाई टी है यहाँ पे, है ना। तो इसको आप लोग ऐसे डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पे q into one by T, तो वन बाई टी की ये वैल्यू है that is six point eight into ten to the power fifteen, ठीक है। तो यहाँ पे इसको आई हमने लिख लिया। फिर b इज इक्वल टू क्या लिखोगे, म्यू की वैल्यू अभी अभी समझा था, है ना, four pi into ten to the power क्या लिखेंगे, माइनस सेवन इंटू आई की वैल्यू ये लिख देना, ठीक है। तो आई की वैल्यू क्या लिखेंगे, one point six into six point eight into, इसको आप एडजस्ट कर लो, it will become ten to the power four minus four, ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या होंगे यहाँ पे two into A, two into radius कितना देकर रखा, five point one one into ten to the power minus eleven. Clear है? तो इसको आप मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना है ना, तो टेन पावर को एक साथ कर लो पहले, one point six into six point eight है ना, ये टेक्निक है। तो सेवन और ये फोर कितना होंगे, ten to the power minus eleven, ठीक है, divided by two into five point one one into ten to the power minus eleven नीचे भी है, तो दोनों को कैंसिल आउट कर दो, ठीक है। तो इसको और एक टेक्निक समझ, समझ लो, ये जो टू है इसके साथ कैंसिल आउट करो, it will become two pi, है ना। तो यहाँ पे अगर ऊपर हंड्रेड मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, नीचे भी करना होगा हंड्रेड मल्टीप्लाई, है कि नहीं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये टारगेट रखना ऑलवेज नीचे से इस डेसिमल को उड़ाने की कोशिश करना, ठीक है। तो नीचे से कैसे डेसिमल को हटाओगे, तो अगर हंड्रेड मल्टीप्लाई किया नीचे तो it will become five one one, है कि नहीं। तो हंड्रेड नीचे करोगे तो ऊपर भी करना होगा, है ना। तो आपके, आपको मिलेंगे twice pi into it will become sixteen into six point eight, ठीक है। तो हंड्रेड से इसको और इसको मल्टीप्लाई किया, डेसिमल हट गया, ठीक है। फिर यहाँ पे it will become five one one, clear है। तो इसको अभी क्या करना है, डिवाइड करना है, ठीक है। तो आप करके मुझे बोलना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो मैं अभी आंसर दिख के लिख देता हूँ, इट इज थर्टीन पॉइंट फोर, ठीक है। तो आंसर कितना है, थर्टीन पॉइंट फोर टेस्ला। तो आप लोग इसे मैच करके देखना आते हैं कि नहीं, ठीक है। तो इसको भी नोट करके रखो, हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, वहाँ पे भी बहुत सारा कॉन्सेप्ट आप सीख पाओगे, ठीक है। तो उसमें डायपोल मोमेंट की भी कॉन्सेप्ट सम, समझ पाओगे आप, ठीक है। मतलब जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है, इलेक्ट्रिक वाला नहीं, तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट वाला कॉन्सेप्ट को भी मैं वहाँ पे अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो आप लोग बाकी चीज़ें प्लेलिस्ट में चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर लेना, ठीक है। तो हो सके तो इसका डिराइवेशन को आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। एकदम मैंने स्टेप बाय स्टेप बेसिक से समझा, दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, फॉर योर BOARD EXAM. तो आराम से देखना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, ठीक है। Thank you.